हेलो गाइस, तो आज हम लोग बात करेंगे lesson number 180 consolidation. So exercise A हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। ए क्या है, look at the image and discuss as instructed. अब यहाँ पे देखिए क्या है, आपको इस इमेज को देखना है और क्या-क्या लिखा गया है इसको आपको डिस्कस करना है। तो सबसे पहले तो देखिए यहाँ पे जो डाइवर्सिटी है, डाइवर्सिटी का यहाँ पे फुल फॉर्म दिया गया है कि डाइवर्सिटी का फुल फॉर्म क्या होता है। तो डाइवर्सिटी पहले होता क्या है ये मैं बता दूँ। डाइवर्सिटी मतलब आप कह सकते हैं डिफरेंट, ठीक है। डाइवर्सिटी का एक एग्जैक्ट मीनिंग आप डिफरेंट कह सकते हैं, अलग। तो सब देखिए डाइवर्सिटी का जो फुल फॉर्म है, डी से डिफरेंट, मतलब कि जो डिफरेंट जो लोग हैं वो डिफरेंट होते हैं एक दूसरे से, ठीक है। किस किस बेसिस पे होते हैं वो फिर लिखा गया है। इंडिविजुअल्स मतलब हर एक, एक इंसान मतलब कि अलग होता है, डिफरेंट होता है। वैल्यूइंग, वैल्यूइंग के बेसिस पे मतलब अगर किया जाए, मतलब कि फाइनेंशियली अगर वैल्यूइंग में देखा जाए तो फाइनेंशियली अगर हम देख, हम लोग देख रहे हैं कि सामने वाला फाइनेंशियली कितना क्या है तो उसकी वैल्यू हम लोग ज़्यादा करते हैं। बट समटाइम्स ऐसा होता है कि सामने वाला, uh, सामने वाले के पास फाइनेंशियल तो अच्छा वो नहीं होता है, बट फिर भी वो बहुत अच्छा इंसान होता है, इसलिए हम लोग उसकी वैल्यू ज़्यादा करते हैं, ठीक है। तो वैल्यू के बेसिस पे डिफरेंट होता है। ये देखिए पूरा मतलब कि किस किस बेसिस पे डिफरेंट है। जैसे हम लोग डिस्क्रिमिनेशन हम लोगों ने पढ़ा था ना, किस किस बेसिस पे डिस्क्रिमिनेशन हम लोग करते हैं, तो उसी तरीके से यहाँ पे डिफरेंशियल डिफरेंट चीज़ बताया गया कि किस किस बेसिस पे हम लोग जो ह्यूमन बींग्स हैं वो डिफरेंट हैं एक दूसरे से, ठीक है। किस किस बेसिस पे हम लोग डिफरेंट हैं। तो वैल्यूइंग हो गया। फिर ईच अदर, मतलब कि अगर हर एक लोगों की बात किया जाए तो सभी के सभी क्या होते हैं, अ, सभी एक दूसरे से डिफरेंट होते हैं on the basis of appearance. और अ, अगर आप माइंड की बात करें तो माइंड के बेसिस पे वो लोग डिफरेंट होते हैं और बहुत सारी बेसिस पे वो लोग डिफरेंट होते हैं हर एक इंसान। उसके बाद रिगार्डलेस ऑफ, रिगार्डलेस ऑफ मतलब होता है केयरलेस, आप कह सकते हैं कि अ, जो कुछ लोग केयरलेस होते हैं। उसके बाद फिर देखिए स्किन, स्किन में, स्किन के बेसिस पे हम लोग डिफरेंट होते हैं, ब्लैक है वाइट है, ठीक है। उसके बाद इंटेलेक्ट, इंटेलेक्ट मतलब कि इंटेलिजेंस आप कह सकते हो, तो इंटेलिजेंस के बेसिस पे हम लोग एक दूसरे से डिफरेंट हैं। उसके बाद है टैलेंट, टैलेंट, टैलेंट्स के बेसिस पे हम लोग डिफरेंट हैं। कुछ लोगों के पास बहुत टैलेंट है, कुछ लोगों के पास टैलेंट नहीं है, कुछ लोगों के पास कुछ कुछ टैलेंट है। उसके बाद ईयर्स, ईयर्स मतलब कि आप एज कह सकते हो, एज के बेसिस पे हम लोग डिफरेंट हैं। तो यहाँ पूरा डाइवर्सिटी का एक फुल फॉर्म दिया गया था और डाइवर्सिटी का मेन मतलब ये होता है डिफरेंट, ठीक है। अब इसके बाद देखिए एक्सरसाइज बी देखते हैं। बी क्या है, freeze, read, correct and continue. अब देखिए यहाँ करना क्या है, आपको क्लास में कह दिया जाएगा, आपके फैसिलिटेटर जो भी होंगे वो आपसे कहेंगे कि आप कोई भी रियल हो या इमेजनरी हो, आप यहाँ पे एक अपनी स्टोरी लिखें, रियल इमेजनरी कुछ भी स्टोरी। तो देखिए आप कुछ भी स्टोरी लिख सकते हैं, तो कोई स्पेशल स्टोरी में बता यहाँ पे बताने का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि यहाँ पे कुछ भी आप लिख सकते हो, कोई भी स्टोरी, या तो अपने आप माइंड में सोच करके लिख सकते हो, कुछ भी बना करके, कोई परियों का स्टोरी या फिर कुछ भगवान का स्टोरी, या फिर अपनी लाइफ लाइफ स्टाइल से जुड़ी हुई स्टोरी, या फिर अपने ड्रीम से जुड़ी हुई स्टोरी, या फिर आज आज जो आपके साथ बीता है वो स्टोरी, या फिर बचपन से लेकर के अभी तक जो आपका जर्नी है उसकी स्टोरी, कोई भी स्टोरी आप यहाँ पे लिख सकते हो, ठीक है। अब देखिए करना क्या है यहाँ पे, जो freeze read correct and continue है, इसका मतलब क्या है, यहाँ पे ये ये क्यों लिखा गया है, तो ये ये किया क्या जाएगा, आपको एक स्मॉल सर्कल बना दिया जाएगा, आप सारे क्लासमेट्स को एक स्मॉल सर्कल में बैठा दिया जाएगा। उसके बाद आप क्या करेंगे, स्टोरी स्टार्ट करेंगे। स्टोरी स्टार्ट करने के बाद आप दो या तीन लाइन लिखेंगे। उसके बाद आपके जो फैसिलिटेटर होंगे वो बोलेंगे फ्रीज, फ्रीज मतलब कि रुक जाओ, मतलब उसके बाद आप रुक जाएंगे। उसके बाद आपके फैसिलिटेटर क्या कहेंगे, पास करने के लिए कहेंगे कि अब अब क्या करो, जो आपका कॉपी है वो अपने राइट साइड के जो क्लासमेट आपको आपके राइट साइड में जो भी क्लासमेट बैठा होगा उसको कहेंगे कि पास करिए। उसको पास करने के बाद उसके बाद वो फैसिलिटेटर बोलेंगे रीड, उसके बाद फिर पढ़ने के लिए बोलेंगे, पढ़ेंगे, पढ़ने के बाद उस उसके बाद कहेंगे करेक्ट, उसके बाद फिर करेक्शन करने के लिए कहेंगे। उसके बाद फिर कर, करेक्शन करने के बाद मतलब आप जब कॉपी पास कर देंगे ना, जो जो आपको दूसरे लोगों की कॉपी मिलेगी उसको आपको पढ़ना है, उसको करेक्ट करना है। उसके बाद फिर कंटिन्यू। अब कंटिन्यू देखिए क्या करना है, कंटिन्यू आपको ये करना है, जो सामने वाले बंदे ने, जो आपका लेफ्ट में बंदा या बंदी जो भी था, जो उसने स्टोरी लिखा है, उसी स्टोरी को आपको वहाँ पे अपना आइडिया देना है, अपना ओपिनियन देना है, ठीक है। जैसे कि आ, मैं एक एग्जांपल लेकर के बता दूं, जैसे कि किसी ने ब्लड फाउंडेशन किया है, मतलब कि आ, एक ऑर्गेनाइजेशन खोला है एनजीओ टाइप से कि मैं सबको फ्री में ब्लड डोनेट करूंगा, ठीक है। तो वहाँ पे वो अपनी कहानी शुरू करेगा कि मैंने इस तरीके से अपनी स्टार्टिंग की है और यहाँ यहाँ मैंने ब्लड का स्टार्टिंग किया है और धीरे धीरे मैं इसे और स्प्रेड करूँगा। तो वहाँ पे आप अपना ओपिनियन दे सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए उसने बस इतना ही लिखा है कि आ, मेरा जो स्टार्टिंग है ये बस दिल्ली और मुंबई में अभी तक स्टार्ट हो पाया है, या फिर दिल्ली, गाज़ियाबाद और गुड़गांव इस सब में स्टार्ट हो पाया है, इसके आगे अभी मैं आ, नहीं पहुंच पाया हूं। तो आप वहां पे अब अपना ओपिनियन देंगे कि हाँ आप बहुत बहुत ही अच्छा काम आप कर रहे हो, तो ये आपका और भी जगह फैलेगा, मतलब और आपका ये स्प्रेड होगा और आप मतलब ऑल ओवर इंडिया में आप ये चीज़ कर पाओगे, आप बहुत अच्छा काम कर रहे हो, I hope आप सक्सेसफुल होगे, आई विशेष you successful हो गए आप इसमें, ठीक है। तो ये जो आप अपना आइडिया दोगे, आप अपना ओपिनियन लिखोगे उसके उसमें, ठीक है। तो जो भी है मतलब कि देखिए उसी स्टोरी को आपको कंटिन्यू करना है कहीं ना कहीं, या तो आप उसी स्टोरी में ऐड कर दीजिए कुछ, या फिर उस स्टोरी के ऊपर आपको जो ओपिनियन है आपका, जो आपका अपना आइडिया है उस टॉपिक पे, उस टॉपिक पे अपना एक आइडिया वहाँ पे लिख दीजिए, ठीक है, कि मेरे हिसाब से ये होना चाहिए। तो इस तरीके से आप यहाँ पे लिखेंगे। उसके बाद फिर आप पास करेंगे नेक्स्ट वाले को, फिर आपकी टीचर जो है वो फिर पास करने के लिए कहेगी, पास करने के नहीं, कंटिन्यू जब आप लिखेंगे ना, कंटिन्यू बाद फिर आ, फ्रिज कहेंगे आपके फैसिलिटेटर, आपके फैसिलिटेटर फिर फ्रिज करेंगे, उसके बाद फिर आप रुकेंगे, फिर पास करेंगे, फिर वो रीड, रीड करेगा, फिर करेक्ट करेगा, फिर कंटिन्यू होगा। तो इस तरीके से देखिए ये पूरा आपका एक स्मॉल सर्कल में ऐसे घूमता रहेगा आपका, ठीक है। जब तक आपके फैसिलिटेटर बोलेंगे तब तक आपको ये चीज़ करते रहना है। सो, इस लेसन में सिर्फ इतना ही था, इस लेसन में कुछ भी स्पेशल मतलब उतना खास नहीं है। तो खास कहने का मतलब है कि यहाँ पे देखिए मेनली जो है डाइवर्सिटी का फुल फॉर्म ही है यहाँ पे, और वैसा कुछ नहीं है, और टफ तो कुछ भी नहीं है इसमें। So thank you so much for watching this video.